आज मैं मा भारती के उस संतान के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिसका कहना था कि तुम मुझे खुन दो मैं तुमें अजा दी दो सदत्र सग्राम के अग्रणी और सबसे बढ़ेने थे अंग्रेजों कुछा का जवाने वाले अमर सिनानी जिनकी एक आहट से दुस्मनों के धरती कहां भुखते थे खुन कहो किस मत्रव का जिस में उबाल का नाम नहीं ौ खुन कहो किस मत्रव का जो जवाने ना रवानी है परवास होकद बाता है वो खुन नहीं पानी है उस दिल योगों ने सही सही खुन की किमत पहचानी थी, जिस तिन नेदाजी ने वर्मा में उनसे मांगे खुरपानी थी और इस वतंत्र के खातिर परितान उन्हें करना होगा, तो उन्हें जी चुके तुम जग में परकी आगे तुम्हें मरना यूँ कहते कहते वक्त की आखों में खुल निकल आया, तो तमख उठा और दम की उनकी रख्तिम काया जागू बाहू उचे करके उन्होंने बोया दक्त मुझे देना और इसके बद्रे में भारत की आजादी तुम मुझ सुए हो गई सभा में उथर उथर सीपे मेना दिल समाते थे, इनकलाब के नारे हो सो तक छाए जाते थे धेंगे धेंगे खूल सब बस यही सुनाई देते थे, हम भाएंगे घंड में यूवक्त खरे दयार इखाई थे रूख अगज है कौने हाँ आज तक हस्ता चर्ट करता है। यह सधारन पत्र नहीं यह अजादी का परवाना है और इस पे अपने दन का उच उच्वल रख्पित किराना है। वहीं आगे आए जिसके घंड में खून भारतिये बहता हो। वहीं आगे आए जो इंदुस्तान खुद को कहता हो। आगे आए जो इस तक खूनी हस्ता चर्क करता हो। अर जंता हूं खारी है हम आते हैं हम आते हैं माह के चर्णों में हम अपना खून पहताते हैं। साहस से बढ़े युबक उस दिन देखा बशते हैं आते थे। आभू छूरी कडौर्यों से अपना रखते हैं विगाते थे। ति उस रख्त के स्याही में अपना कर्म तुबाते थे और अजाजी के परवाने पेहां तक चलते हैं। उस दिन दागों ने देखा हिंदुस्तानी विगो आज नया। हां अगर्ण विगों ने रिखा एक इती आस नया। सुबास्ते हैं। जय हिंद, जय भागें। सुबास्ते हैं।